guna सांसद केपी यादव ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी पर तंज कसते हुए कहा कि वो कोई न कोई ऐसी बात करते हैं कि वो जोक होता है। राहुल गांधी का नाम लेते हैं तो उन्हें हंसी आ जाती है। उन्हें भारत जोड़ो यात्रा की जगह अखंड भारत को जोड़ने की यात्रा निकालनी चाहिए। जो अखंड भारत उनके पूर्वजों की गलत नीतियों के कारण हिस्सों में बटा, उसे जोड़ने यात्रा करनी चाहिए। बता दें कि सांसद केपी यादव गुरुवार को जिला विकास एवं समन्वय समिति की बैठक लेने guna पहुंचे थे। यहां बैठक के बाद उन्होंने मीडिया से बात करते हुए राहुल गांधी पर तंज कसा। राहुल गांधी द्वारा संसद में माइक बंद कर देने के आरोप के सवाल पर जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि वो विपक्षी पार्टी के बहुत बड़े लीडर हैं। कायदे से कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो सत्ता पक्ष में हो या विपक्ष में हो, उसका कर्तव्य बनता है कि जनता ने उसे चुना है। वो संसद में बैठे, क्योंकि वह प्रजातंत्र का सर्वोच्च मंदिर है। वहां बैठे दूसरे लोगों के विचारों को सुने, देश हित के मुद्दों पर अपने विचार रखें। लेकिन राहुल गांधी ने ऐसा कहा है तो वो बताए कि वह कितने दिन सत्र में बैठते हैं, कितनी देर बैठते हैं। जब आप बैठते ही नहीं हैं, वहां रहते ही नहीं हैं, तो इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। जब उनका नाम लिया तो ही हंसी आ गई, क्योंकि वो कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं कि वो जोक होता है। भारत।
मंत्री जी और हमारे guna और अशोकनगर के जो प्रभारी मंत्री जी हैं प्रद्युमन जी, बहुत ही नेकदिल इंसान हैं, बहुत ही सेंसिटिव व्यक्ति हैं। आपने हमेशा देखा होगा दूसरों की तकलीफ उनसे सहन नहीं होती है और ये पहला मौका नहीं है कि जनता की दुख तकलीफों को देख के उनने अपनी पादुकाएं त्यागी हैं। उसके पहले भी कई बार यहाँ guna में भी उन्होंने एक उदाहरण पेश किया था। कोई बाबा ठेला ढलका के ले जा रहे थे, उन्होंने बड़ा पसीना आ रहा था, बुजुर्ग थे, तो वो गाड़ी से उतर के उनकी मदद की थी। कई बार देखा गया है कि कहीं अगर बहुत ज़्यादा स्वच्छता अभियान पूरे देश में चल रहा है, लेकिन जहाँ उन्हें कहीं लगा कि कहीं सफाई ठीक से नहीं है या कुछ है, तो उन्होंने उसको अपना कर्तव्य समझा और स्वयं आगे बढ़ के वहाँ सफाई करने जुट जाते हैं। तो ये उनका स्वभाव है और जनता की पीड़ा उनसे शायद सहन नहीं हो। उन्होंने ये सोचा होगा कि मैं इसको जल्द ठीक कराऊंगा और बनी बात है, हम सरकार में हैं, हम बहुत जल्द रोडों को ठीक कराएंगे। और इस मध्य प्रदेश में ही नहीं, पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी का जब से शासन आया है तब से रोडों की हालत सुधरी है। और इस मध्य प्रदेश में भी जब यहाँ कांग्रेस की सरकार हुआ करती थी तब जिस भी प्रदेश से हम मध्य प्रदेश में एंट्री करते थे तो यहाँ अलग ही पता लग जाता था कि मध्य प्रदेश से। देखिए, वैसे वो उनकी निजी लाइफ है, मुझे उनके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, पर चूंकि आपने पूछा अगर उनके बारे में और इस तरह का अगर उन्होंने स्टेटमेंट दिया है, मैंने सुना तो नहीं है, तो मैं यही कहूँगा कि अगर वो बहुत बड़े लीडर हैं विपक्षी पार्टी के, और कायदे से कोई भी व्यक्ति हो, चाहे वो सत्ता पक्ष में हो विपक्ष में हो, उसका कर्तव्य बनता है कि जनता ने उसे चुना है, जिस भी लोकसभा से जो भी व्यक्ति चुन के जाता है तो उसका धर्म भी बनता है, उसका कर्तव्य भी बनता है कि वो पार्लियामेंट में बैठे, क्योंकि वो प्रजातंत्र का सर्वोच्च मंदिर है। वहां पर नए कानून बनते हैं, नए निर्णय लिए जाते हैं, देश हित में राष्ट्र हित में निर्णय लिए जाते हैं। तो वहां हम बैठें, लोगों के विचारों को सुनें, देश हित की बातों पे अपनी राय रखें और देश के लिए क्या और बेहतर हो सकता है उसका प्रयास करें। लेकिन अगर ऐसा उन्होंने बोला है तो मैं उनसे कहूंगा कि आप जरा उनसे ये पूछें कि आप कितने दिन सत्र में बैठते हैं, कितने दिन आप बैठे हैं और कितनी देर बैठते हैं। जब आप बैठते ही नहीं हैं, आप वहां रहते ही नहीं हैं, तो आप इस तरह की बात करना तो मतलब मैं समझ ही नहीं रहा हूं। इसलिए जब आपने नाम लिया तो ही मुझे हंसी आ गई, क्योंकि वो कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं कि वो जोक होता है।
तो भारत जोड़ो यात्रा से क्या कांग्रेस हासिल करने वाली है आगे?
देखिए, कुछ भी नहीं होने वाला, ना ही ये भारत जोड़ने निकले हैं, ना ही कुछ है। भारत के अंदर भारत जोड़ो ये समझ ही नहीं आ रहा। अगर उनको निकलना था तो जो हमारा अखंड भारत था, जो हम चाहते हैं कि हम जो है विश्व गुरु बने, अखंड भारत का निर्माण हो। इनके शासनकाल में जब जब इनकी सरकार रही है, जो हिस्से हमसे टूटे हैं और जो गलत निर्णय इनके पूर्वजों ने, इनकी पार्टी ने पहले लिए थे कि देश में ही कई विभाजन किए थे, धारा 370 जैसे कानून लेकर आए थे, जिससे कि भारत के जो सिरमौर था वही भारत का अभिन्न अंग था, जो वही अलग अलग कानून चलते थे। तो ये सब चीजें ना करके वो भारत के अंदर भारत जोड़ो पता नहीं क्या लेके चले हैं और क्या करने चले। लेकिन मुझे तो ये लगता है कि जब से वो चले हैं और उसके पहले से भी रोज उनकी पार्टी जरूर टूटती जा रही है। पहले वो अपनी पार्टी को जोड़ लें, इसके बाद कुछ और विचार करें। और इसी सिंबल पे हम लोग चुनाव लड़ेंगे और लड़ते आए हैं, और इस बार फिर से पूर्ण बहुमत से हमारी सरकार बनेगी। जनता हमारे साथ है और कांग्रेस तो दिनों दिन टूटती जा रही है। उसके नेता आडंबर करने निकले हैं भारत जोड़ो के लिए, लेकिन अपनी पार्टी को नहीं बचा पा रहे। अभी तो आप देखिए, ये चुनावी साल है, कई और कांग्रेसी टूट टूट के जो राष्ट्र हित में बात करेगा, राष्ट्र हित की सोचता है, वो हमारी पार्टी से निश्चित ही आगे भी जुड़ते रहेंगे लोग। और बाकी कांग्रेस तो समाप्त होने की कगार पर है, तो निश्चित ही हमारी ही सरकार बनेगी।